Hello and welcome to Synopsis. My name is Krishna. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे prelims current affairs twenty ninth and twenty eighth दोनों नवंबर 2020 के लिए। Current Affairs के नाम पर जो बड़ी न्यूज़ है that is merchant shipping bill 2020। इससे रिलेटेड जो हम न्यूज़ पढ़ेंगे that is MLC, ये हिंदू में नहीं है। सोलेस 1974, STCW and जो आपका मार्पोल, ये चार न्यूज़ न्यूज़पेपर में नहीं है but we have to read. तो जो ये बिल है काफ़ी पुराना एक एक्ट है 1958 का, उसको रिप्लेस करने के लिए है। इसकी जो मेन हाईलाइट है, इंडिया में इमरजेंसी रिस्पांस के लिए कोई भी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, फ्रेमवर्क, लॉ, पॉलिसी या फिर कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है। तो ऐसा पहली बार कोई बिल या कोई पॉलिसी लेके आएगी। साथ में जो repatriation of abandoned seafarers या फिर जो इस तरह के वेसल्स हैं जो किसी और कंट्री में फंस गए हैं, इसका मतलब होता है स्वदेश वापसी, तो उनको लाने के लिए प्रोविज़न जो है वो इन्हांस कर दिए गए हैं। कैसे इन्हांस किए हैं? अपने मन से नहीं किए हैं। जो मैरीटाइम लेबर कन्वेंशन की रेगुलेशन है, ये IMO international maritime labour organisation या फिर ILO labour organisation, इनके रेगुलेशंस होते हैं। आगे हम वही चारों पढ़ने वाले हैं। साथ में डिजिटल इंडिया की बात कर दी गई है, इलेक्ट्रॉनिक रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हो, और आईएमओ कन्वेंशन भी बिल में अडॉप्ट कर लिया गया। तो significance mains point of view से आप सोच सकते हो, ईज़ ऑफ डूइंग को बढ़ाएगा, दूसरे लोग इन्वेस्ट करेंगे, डिजिटल इंडिया को बधाई देगा और सेल्फ रिलायंट इन्वेस्टमेंट वगैरह ये लेके आएगा मैरीटाइम इंडस्ट्री में। तो एमएलसी क्या है? मैरीटाइम लेबर कन्वेंशन 2006 का है। आईएलओ ने दिया था, ये याद रखना, आईएमओ नहीं है, मैरीटाइम नहीं है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन कन्वेंशन कहलाता है। कन्वेंशन नंबर 186 भी इसको कहते हैं। इस तरह की चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, एग्जाम में एक दो बार पूछ चुका है। कन्वेंशन नंबर 183 क्या है, 206 क्या है, ठीक है। तो अगर इस तरह की कोई चीज़ आती है तो convention number ABC that is related to ILO, ये याद रखना बस, ठीक है। तो because this is maritime labour convention, नाम से आपको पता चल रहा है, तो इसमें जो प्रिंसिपल्स होंगे मैरीटाइम और अदर इंटरनेशनल लेबर दोनों के कन्वेंशन होंगे। लेबर ऑर्गेनाइजेशन आप देख ही रहे हो, आईएलओ ने बनाया। इसको fourth pillar of international maritime law कहा जाता है। बाकी तीन सोलह एस, STCW और मार्पोल हैं, उनको हम देखेंगे। ये क्या करता है कि दो पार्टीज़ पर अप्लाई होता है। सपोज़ ये कंट्री ए है और कंट्री बी है, एक पोर्ट स्टेट पार्टी मतलब जिसने इसे सिग्ने सिग्नेटरी जैसे इंडिया है, तो इंडिया पे तो ये एप्लीकेबल है। Apart from that suppose one country B, वो इस कन्वेंशन की पार्टी नहीं है, उसने कन्वेंशन साइन नहीं किया, लेकिन वो इंडिया के वेसल को फ्लैग करके लेके आ रही है, ठीक है, तो फिर उसको ये कन्वेंशन फॉलो करना पड़ेगा और ये फ्लैग स्टेट कहते हैं इसे। फ्लैग स्टेट मतलब अगर आ, कोई कंट्री है, सपोज़ ये आपका पपुआ न्यूगिनी है, वो इंडिया का फ्लैग लेके अपना वेसल चला रहा है, तो उसे हम फ्लैग स्टेट कहेंगे इंडिया को। तो ये 90% तक होता है।
फिर सोलह क्या है 1974 इंटरनेशनल मैरीटाइम ट्रीटी है, international convention for safety of life at sea. तो सेफ्टी ऑफ लाइफ कैसे करोगे? जो भी आपके इक्विपमेंट हैं, सेफ्टी स्टैंडर्ड हैं, इक्विपमेंट हुए, कंस्ट्रक्शन और ऑपरेशन, इनसे रिलेटेड आप जो भी मिनिमम स्टैंडर्ड्स हैं वो आप बनाओगे। इसको सबसे इम्पॉर्टेंट ट्रीटी कहा जाता है सेफ्टी के लिए। इंडिया इसका भी एक मेंबर है, ठीक है। तो ये हुआ लेबर के लिए, ये वाली हुई आपकी सेफ्टी के लिए। तो इसमें मेनली कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट ये सारी चीज़ें देखी जाएंगी। इसके बाद आता है स्टैंडर्ड ऑफ ट्रेनिंग के लिए, ठीक है, ह्यूमन रिसोर्सेज के लिए। अगली वाली है प्रिवेंशन ऑफ पॉल्यूशन के लिए, मारपोल, ठीक है। तो standard of training, certification and watch keeping for seafarers, ठीक है। तो मिनिमम क्वालिफिकेशन स्टैंडर्ड्स, आपको टेंथ पास होना चाहिए, आईटीआई करोगे, क्या करोगे, तो ये चीज़ आप ग्लोबली डिफाइन करोगे। ये 1978 में आईएमओ ने अडॉप्ट किया था, international maritime organisation. This is not ILO, बस एक है जो आईएलओ का है, that is this one, labour वाला पार्ट। इससे पहले होता क्या था कि जो इंडिविजुअल गवर्नमेंट थी वो ये सब स्टैंडर्ड्स बनाती थी। तो अब किसी कंट्री का अलग हुआ, किसी कंट्री का अलग हुआ। तो जो भी इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट है, चाहे वो आपका मैरीन हो चाहे आपका एयर हो, उसके लिए ग्लोबली सिमिलर कन्वेंशंस हैं, वर्ल्ड वाइड सेम स्टैंडर्ड्स हैं। यहाँ भी इंडिया मेंबर है। मारपोल 73 78, इसको 73 क्यों कहते हैं? क्योंकि जो कन्वेंशन है prevention of pollution from ships, ठीक है, 1973 का है, उसका एक प्रोटोकॉल है वो 78 का है, that's why it is known as MARPOL. Pol मतलब पॉल्यूशन, ठीक है। तो इस वजह से 73 ऑब्लिक 78 कहा जाता है। ये भी आईएमओ ने डेवलप किया और इसका ऑब्जेक्टिव आप इसके नाम से समझ सकते हो, ठीक है। ओशियन और सी में जैसे डंपिंग हुआ, ऑयल और एयर पॉल्यूशन, इन सब चीज़ों का है, इंडिया इसकी भी पार्टी है। इसके अलावा एक बहुत ही फालतू सी न्यूज़ है, U D I N, unique documentation identification number. होता क्या है, कुछ फेक सी ए हैं, ऐसे बहुत से जो सी ए नहीं हैं, ऐसी सी ए की रिपोर्ट बना देते हैं, ठीक है, आ, कि हमने ऑडिट कर दिया। तो फेक टैक्स ऑडिट रिपोर्ट जो कि आई सी ए आई से ऑथेंटिकेटेड सी ए ने नहीं की है, उनको वीड आउट करने में हेल्प करता है ये, ठीक है। तो क्या होगा, जो भी सी ए हैं, आई सी ए आई से रजिस्टर्ड या प्रैक्टिसिंग सी ए हैं, वो एक 18 digit system generated U D I N number देंगे कि हाँ ठीक है, आपने प्रॉपर टैक्स ऑडिट कराया है। तो U D I N is related to C A द्वारा किया गया टैक्स ऑडिट। इसके बाद कुछ Current Affairs के बाद कंटेम्प्रेरी issues. जब आत्मनिर्भर भारत 3.0 आया तो उसके साथ में ये भी एक स्कीम आई, emergency credit line guarantee scheme. तो ये एम एस एम ईज़ को क्रेडिट देती है और अराउंड 26 स्ट्रेस, स्ट्रेस में जो सेक्टर्स हैं उनके लिए है। ये सेक्टर्स किसने आइडेंटिफाई किए कि ये खतरे में है, कामत कमेटी और हेल्थ सेक्टर, इनको मिलाकर, ठीक है।
तो मेनली जो कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन की वजह से एम एस एम ईज़ को जो डिस्ट्रेस झेलना पड़ रहा है वो, तो लोन अगर आप लेते हैं तो वन ईयर मोरेटोरियम लोन पर है और चार साल का रिपेमेंट पर है। आपको कुछ एक्स्ट्रा पे नहीं करना पड़ेगा अगर आप इतने टाइम के लिए डिफ़ॉल्ट करते हो तो। बाकी इससे फ़ायदे क्या होंगे, जॉब बचेंगी, इकॉनमी बढ़ेगी, फलाना फलाना। सोलर एनर्जी को हरास करने के लिए, हार्नेस करने के लिए, नॉट हरास सॉरी, क्या क्या टेक्नोलॉजी है। एक होती है सोलर फोटोवोल्टिक, ठीक है, सोलर बैटरी आपने देखा होगा ये लगे होते हैं, यहाँ सन की लाइट होती है, इसको हम बैटरी में स्टोर कर लेते हैं, फोटोवोल्टिक इफेक्ट की वजह से होता है, ठीक है। फोटोवोल्टिक इफेक्ट में अगर आप देखो तो एक फोटोन आता है, सरफेस पर आता है, और वो पूरी इसकी जो कहानी है उसको हम साइंस एंड टेक में ऑलरेडी पढ़ते हैं, I will teach वहाँ पर डिटेल में जब पढ़ेंगे तो, ठीक। बस इतना याद रखो कि जो ये फोटोन है इस सरफेस पर पड़ेगा तो दूसरे फोटोन्स को एक्टिवेट कर देता है, एनर्जी बन जाती है। Concentrating solar power C S P, sunlight से आप फ्लूइड किसी लिक्विड को गर्म कर, जैसे सोलर हीटर हुए, ठीक है, गीज़र हुए सॉरी। इसके बाद A D M M plus, ASEAN defence ministers meeting plus है, ठीक। तो वियतनाम करेगा इस साल के एंड में, अगले महीने, तो आसियान तो करेगा और साथ में एट डायलॉग पार्टनर्स भी करेगा, और इसमें एक इंडिया भी है। अब Prelims में ये क्वेश्चन कई बार पूछा है कि मतलब आसियान का मेंबर इंडिया है कि नहीं है। आसियान आपको पता होने चाहिए कौन कौन से कंट्रीज़ हैं, साउथ ईस्ट एशिया और जितने भी ये चिद्दी पिद्दी से आइलैंड हैं वो सब आसियान में आते हैं। यहाँ पर इंडोनेशिया, यहाँ से लेकर वहाँ तक, ऑस्ट्रेलिया तक, ठीक है। तो इंडिया आसियान का पार्ट नहीं है। और जो भी एरिया ऑफ कॉपरेशन है, मैरीटाइम सिक्योरिटी करेंगे, टेररिज्म ये सब बस यही रोक देंगे टेररिज्म आज से, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस होगी, डिजास्टर रोकेंगे, पीस कीपिंग ऑपरेशन होंगे, मिलिट्री मेडिसिन, ये चीज़ें मिलेंगी। देन एक F P O, farmer producer organisation का प्रोग्राम है, हनी से रिलेटेड, नाफेड चलाएगी। तो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने ये प्रोग्राम इनॉग्रेट किया, national agriculture cooperative marketing federation, ठीक है। एग्री से रिलेटेड जो कोऑपरेटिव मार्केटिंग है उसको हम नाफेड कहते हैं। प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है, हम जो भी प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं, प्राइमरी प्रोड्यूसर आपको पता होगा, economy, primary industry, secondary industry, tertiary industry, तो जो भी प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं उन्होंने मिलकर एक लीगल एंटिटी बना ली, this is type of company only, ठीक है, चाहे वो फार्मर प्रोड्यूसर हो, मिल्क हो, फिशरमैन हो, ये हो, ठीक। तो जो हनी की खेती को हम कहते हैं उसे हम कहते हैं एपीकल्चर। ऐसे बहुत सारे कल्चर हैं, आप जो पढ़ते रहते होगे, सेरीकल्चर है, ठीक है, और एग्रीकल्चर भी है, हॉर्टिकल्चर, फ्लोरिकल्चर, पता नहीं कौन कौन से कल्चर एग्जाम में मेंस में पूछा हुआ है ये कौन कौन से कल्चर हैं, रिवॉल्यूशन है। अगर आप कुछ जानते हो उनमें से तो यू कैन टेल कि कौन से कल्चर आप जानते हो, उनका मीनिंग क्या है, वन वर्ड मीनिंग बस ये पता। एपीकल्चर मतलब हनी बी, बस ख़त्म। हनी बी से क्या होता है, हनी और वैक्स दोनों बनते हैं। तो नेशनल बी कीपिंग और हनी मिशन स्वीट रिवॉल्यूशन, मिठास ले आएगा आपके कंट्री में। नाफेड एक ऐसी एपेक्स ऑर्गेनाइजेशन है जो कोऑपरेटिव मार्केटिंग कोऑपरेटिव की तरह काम करती है।
एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के लिए। देन एक फालतू सा पोर्टल है climate change knowledge portal, M O F C C ने बताया, आप यहाँ जाओ आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि अब क्लाइमेट चेंज कैसे हो रहा है। तो बस आप वहाँ पे जाके अपने इनपुट दे दो और क्लाइमेट चेंज रुक जाएगा। So, uh, that's all for the day. ये जो, uh, कंटेंट है आप यहाँ पर Synopsis IAS की वेबसाइट में जाके यहाँ पर पढ़ सकते हो। 2020 series for 2021 that is launched, और यहाँ पर आप जाकर daily current affairs you can study, आप पढ़ सकते हो। इस पेज पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर click here for daily current affairs, तो, uh, this will be there. So thank you for watching. For other courses आप Synopsis IAS ज्वाइन कर सकते हो। सिनॉप्सिस की जो खासियत है, this is, uh, synoptic content. So thank you, मिलते हैं अगले लेक्चर में।